Hey guys, welcome to channel, जहाँ सबसे पहले आपको अलर्ट नोटिफिकेशन मिल जाता है। यस गाइस, बात कर लेंगे यहाँ पर ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन की, एक से लेकर आखिर तक पूरे डाउट आपके क्लियर होने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले आपने थंबनेल पर पढ़ा होगा कि आप सभी को रिटन एग्जामिनेशन प्रिपरेशन के लिए जुड़ जाना है और आपका जो फिजिकल रहने वाला है उसके लिए भी आपको तैयार रहना है। तो ओवरऑल आपका रिजल्ट कब आएगा, as per the analysis of previous year and this year February batch 2023 का जो रिजल्ट है कब आया था, ओवरऑल पूरा एनालिसिस करके आपके सामने आज डाटा आपको मैं जो कि मेंशन किया हुआ है वो दिखाने वाला हूँ, ठीक है ना। सबसे पहले एक से लेकर पूरे आपके डाउट जो है क्लियर होने वाले इस वीडियो के अंदर, तो सबसे पहले पूरा वीडियो वॉच करना है आपको, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले यह देख लेते हैं कि आप सभी के जो एग्जाम रिजल्ट है कब आने वाले हैं। अब आप बहुत सारे वीडियो देख रहे होंगे, सबसे पहले वो अवॉइड कीजिए जिस वीडियो के अंदर आपको बोला जाता है कि आपके रिजल्ट आज शाम छः बजे सात बजे आएंगे, कल दस बजे आएंगे। यह जो वीडियो है आप देखना बंद करिए, आप खुद उससे परेशान हो गए होंगे, जो कि ओवरऑल ये वीडियो में बताते हैं, आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं कि आज आएगा कल आएगा। ये जो वीडियो है बंद कर दीजिए, बिल्कुल बंद कर दीजिए, ठीक है। और सेकंड, आपको फेज़ टू के लिए प्रिपरेशन में जुड़ जाना है। क्यों? आप देखिए जो डाटा एनालिसिस मैंने किया है और प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो यहाँ पर एग्ज़ाम हुआ था आपका 2022 में SSR MR बैच का 2022। तो देखिए जैसे कि जो आपका एग्ज़ाम है सितंबर अक्टूबर में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था और एक महीने के भीतर आप सभी के रिजल्ट आ गए थे। अब बात कर लेंगे यहाँ पर फेज़ टू और फिजिकल के लिए आपको कितना टाइम मिलेगा। तो फेज़ टू के लिए वहाँ पर लगभग उनको ओनली वन वीक या फिर टू वीक बोल सकते हैं, उतना ही टाइम उनको मिला था। तो फिजिकल और फेज़ टू रिटर्न एग्जामिनेशन जो है आपकी, उसकी तैयारी में अभी से जुड़ जाइए। फिर हमें मत कहना कि हमें टाइम नहीं मिला। ओवरऑल यही बहुत सारे स्टूडेंट तो ब्रिलियंट होते हैं, उनका एग्ज़ाम क्लियर हो जाता है, लेकिन फेज़ टू और फिजिकल में वो अटक जाते हैं, इसलिए आप अभी से प्रिपेयर हो जाइए। तो चलिए, जैसे कि मैंने डाटा एनालिसिस किया था मैं आपको बता दूं। और हाँ, बहुत सारे स्टूडेंट के कुछ क्वेश्चन हो गए तो वह क्वेश्चन आप मेंशन कर दीजिए कमेंट बॉक्स में। और हाँ, आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि हर एक अपडेट सबसे पहले आपकी तरफ पहुँच जाए। और टेलीग्राम को हो सके तो ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए, जैसे कि मैंने कहा था इस साल 2023 में क्या होगा, आपके रिजल्ट डेट कब आएंगे। तो देखिए जो फरवरी का बैच था, ठीक है ना, एम आर एम आर और SSR का जो बैच था, उनका भी रिजल्ट यहाँ पर लगभग thirty to thirty five days लगे थे उनके रिजल्ट आने में। और फेज़ टू और रिटर्न एग्जामिनेशन के लिए उतना ही टाइम लगभग सात से लेकर पंद्रह दिन का टाइम मिला था। तो इस बार भी यही होने वाला है, आप सभी की जो रिजल्ट है वन मंथ के भीतर। जैसे कि मैंने हर एक वीडियो में आपको बताया था कि इस मंथ आपके रिजल्ट नहीं आएंगे। बात कर लेंगे अगस्त की, तो अगस्त फर्स्ट वीक में आपके रिजल्ट आने के फुल फुल चांसेस है। तो चलिए, जैसे ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर कोई भी अपडेट, नोटिफिकेशन या फिर एक आध वायरल न्यूज़ आ जाता है तो मैं आपको बताने वाला हूँ। प्लस मैं टेलीग्राम पे भी डालने वाला हूँ, तो टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। और हाँ, आपके फिजिकल रिलेटेड जो आपका फिजिकल फिटनेस है, जो टेस्ट होने वाला है आपका, प्लस आपका जो रिटर्न एग्जामिनेशन फेज़ टू होने वाला है, इसके रिगार्डेड फुल इन्फॉर्मेशन अगर आपको जाननी है तो नीचे आपको लिंक दे रहा हूँ, उस लिंक पर जाकर आपको पूरी डिटेल मिलने वाली है। तो चलिए लिंक पर क्लिक करके एक आध आप इन्फॉर्मेशन पढ़ लीजिए, आपके काम आने वाली है। और अलर्ट के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।